let's do question number 23 of exercise 2e that is factors and multiples question number 23 is find the least number of 5 digits ऐसा 5 digit का least number निकालना है which is exactly divisible by जो की exactly divisible हो सके किस से 16, 18, 24 and 30 से तो 5 digit number निकालना है जो की 16, 18, 24 and 30 से डिवाइड हो सके पूरा पूरा हम लिख लेते हैं question number 23 16, 18, 24 and 30 तो 5 digit number कौन से होता है हमारा 5 digit number निकालना है तो 5 digit number least 5 digit number मतलब छोटा वाला 5 digit number निकालना है smallest 5 digit number तो क्या होता है हमारा 1 और उसके आगे 4 zeros यह हमारा smallest 5 digit number होता है अब क्या यह number इन सब से divisible है कि नहीं है या कोई remainder बचता है तो कैसे निकालेंगे पहले हम इन सब का LCM निकाल लेते हैं तो हमने लिखा 16, 18, 24 and 30 इसका हम LCM निकाल लेंगे तो तो देखिए beta आगे टो हमने हम टो हम आगे लेंगे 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 अगे अगें 2 से, 2 1s are 2, 9, 2 3 as it is and 15 as it is now 3 से डिवाइट करेंगे, तो यह 1, 3 3s are 9, 1 and 3 5s are 15 अगें 3 से डिवाइट किया, तो यह आया, 3 1s are 3 और 5 as it is, अब नाव 5 से डिवाइट किया, तो यह कितना गया 1 1 1 and 5 1s are 5, अब LCM in numbers का क्या है, देखिए 2 into 2, into 2 into 2, that means 2 की पावर 4 into 3 की पावर 2 into 5 3 की पावर 2 into 5, देखिए कितना है 2 की पावर 4, that is 2 2s are 4 2 2s are 4, 2 2s are 8, 2 2s are 16, 3 3s are 9 and 5, तो यह कितना आ गया 16 9s is 144 into 5, तो यह कितना आ गया, 5 4s are 20, 0 to carry 22, 2 carry 5 into 5, 7 20 अब हम इस number को यह जो हमारा smallest 5 digit number है, इसको divide करके देखेंगे इस number से, अगर वो पूरा-पूरा divide हो जाता है, तो that means यह ऐसा smallest number है, जो सबसे divisible हो सकता है, अगर नहीं कुछ remainder आता है, तब देखते क्या करते हैं, तो हमने 10,000 को 720 से divide किया, तो देखिए, 10,000 को हमने 720 से divide किया, तो यह कितना है, अब यह divide करेंगे, तो 720, तो यह कितना आ गया, 0, 10 में से 2 गया, 8, 9 में से 7 गया, 2, 1, 0 उतर गया, यह 7, 2, 0 अब 7, 2, 0, 4 से multiply किया, 4, 0, 0, 4, 2s are 8, and 4, 7s are 28, यह जादा बैठ रहा है, देखिए, 2, 8, 8, 0 बैठ रहा है, और 7, 23s अगर करेंगे, तो 3, 0s are 0, 3, 2s are 6, 3, 7s are 21, देखिए, अगर मैं 13 से multiply करते हूं, तो यह बैटर, 2, 1, 6, 0 और यह हमारा remainder आ रहा है, 10 में से 6 गया, 4, 7 में से बन गया, 6, 640, तो अगर मैं इस number में से 640 minus कर देती हूं, तो हमारा 5 digit नहीं बैठेगा, तो हमें 5 digit number चाहिए, देखिए, अगर मैं इसको minus करती हूं, हमें at least 5 digit number चाहिए, तो 10,000 में से अगर मैंने remainder निकाल दिया, जिससे कि हमारा number आ जा, exactly divisible होने का, तो यह आया हमारा 0, 6, 10 में से 9 में से 6 गया, 3 and 9, तो अब देखिए, यह हमारा 4 digit number है, तो हमें at least 5 digit number चाहिए था, तो उसके लिए क्या करेंगे, अगर at least 5 digit number चाहिए, तो उसके लिए यहां पे यह 13 से multiply हुआ था, 720 को, तो हमारा इतना remainder बच है, तो हमने 720 को 14 से multiply किया, तो वो कितना है, यहां पे लिख देती हूँ, 720 को 14 से multiply किया, तो देखते हैं, क्या यह 5 digit number आ रहा है कि नहीं आ रहा है, 4 0 is a 0, 4 2 is a 8, 4 7 is a 28, 0, 2 and 7, तो यह कितना है, 0, 8, 10, carry 1 and 10, यह देखिए, यह 5 digit number है, 10080 है, और हमने कितना लिया था 5 digit number, 1 और 4 times 0, तो इसका मतलब अगर हम इस number में 80 add कर लेते हैं, तो वो number ऐसा number आ जाएगा, जो की exactly divisible है, तो अब देखिए, question में क्या कह रहा था, find the least number of 5 digit, which is exactly divisible by this, तो हमने क्या किया, हमें least number मिल गया, that is 10080, जो की exactly divisible होता है, और यह 5 digit भी है, जो की exactly divisible होगा, किस से, 720 से, answer, let's do question number 24, question number 24, is find the greatest number of 5 digit, पहले हमार था, least number of 5 digit, अब वो कह रहा है, greatest number निकालना है, 5 digit, which is exactly divisible by, इन सारे numbers से, exactly divisible हो, तो कैसे निकालेंगे, चलिए, greatest 5 digit number पहले निकलेते हैं, greatest 5 digit number है, greatest 5 digit number है, हमारा, 5 times 9, अब ऐसा कौन सा 5 times 9 के आसपास का number है, जो की exactly divisible हो सके, किस से, that is, 9, 12, 15, 18 and 24, 9, 12, 15, 18 and 24 से, तो हम क्या करेंगे इस केस में, जब भी हमें exactly divisible निकालना होता है, कि हो सके, तो उसके लिए हम LCM निकालते हैं, तो हमने किया, 9, 12, 15, 18 and 24 का LCM निकाला, तो यह कितना है, तू से गया, 9 as it is, 2, 6 are 12, 15 as it is, 2, 9 are 18 and 12, again 2 से, तो 9 as it is, 2, 3 is a 6, 15 as it is, 9 as it is and 2, 6 are 12, again 2 से गया, तो ही आया, 9, 3 as it is, जो कट नहीं सकते हैं, उनको as it is ले ले लेते हैं, 2, 3 is a 6, मेरा इंट्रो वीडियो देखेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, नाओ, 3 से, 3, 3 is a 9, 3, 1 is a 3, 3, 5 is a 15, 3, 3 is a 9 and 1 is a 3, again 3 से, तो यह आगया, 1, 5 as it is, 3, 1 is a 3 and 1, अब 5 से लेके जाएंगे, डिवाइट करेंगे, तो यह आगया, 5, 1 is a 5, तो LCM कितना आगया हमारा, LCM आगया, 2 की पावर 3, into 3 की पावर 2, into 5, तो यह कितना है, 2 की पावर 3 का मतलब है, 8, 2, 2 is a 4, 2 is a 8, 3 की पावर 2 का मतलब है, 9 into 5, अब 8, 5 is a, 8, 5 is a, 40 होता है, तो 40 into 9, that is 360 आए, अब अगर 360 इस पूरे नंबर को डिवाइट कर पाता है, और कोई remainder नहीं आता, तो तो वह 5 डिजिट नंबर होगा, greatest, otherwise not, लेकिन अगर greatest 5 डिजिट नंबर निकालना है, तो हमारा अगर remainder बसता है, तो उसको minus करके देख लेते हैं, कि वह हमारा exactly divisible है कि नहीं है, तो चलिए करते हैं, greatest 5 डिजिट नंबर था हमारा 99999, उसको हमने divide करके देखा, 360 से, तो यह कितना आया, 360, 3 is a, that is 0, 3 is a 18, carry 1, 3, 3 is a 9, and 10, यह जादा हो जाएगा, तो 360, 2 is a जाएगा, 2 is a 0, 2 is a 12, 2 is a 6 and 7, तो 2 is a 6 and 7, तो 2 is a गया, 720, तो यह कितना आया, that is 9, 7 and 2, 9 उताल लिया, तो अब देखिए, 360, 9 is a, 9, 0 is a 0, 9, 6 is a 54, 9, 3 is a 27, 28, 29, 30, 31, 32, यह जादा बैट रहा है, तो 9, 67 is a देखते हैं, 0, 42, 4, 9, 7, 3 is a 21, 22, 23, 24, 25, यह जादा हो जाएगा, अब 368 जा देखिएं अगर, तो 8, 0 is a 0, 8, 6 is a 48, 4 carry, 24 and 28, तो यह जादा हो जाएगा, तो that means 7 जाएगा, वो आया हमारा 2, 5, 2, 0, तो यह माइनस करने के बाद कितना आया, 9 में से 0 गया 9, 9 में से 2 गया 7, 7 में से 5 गया 2, और यह 9 उतर गया उपर से, अगेन यही, जाएग, तो 7 जा जा गया, 2, 5, 2, 0, अगेन माइनस करने के बाद बच रहा है, 279, यही continue हो रहा है, तो that means, इसका मतलब हुआ, अगर यह जो हमारा नमबर है, अगर हम इसमें से माइनस कर दें, तो हमारा 5 डिजट नमबर आ जाएगा, ग्रेटेस्ट 5 डिजट नमबर, जो की exactly divisible होगा 360 से, तो हमने क्या किया, 5 टाइमस 9 में से, हमने 279 माइनस कर दिया, तो हमारा कितना आ गया, 0, 2, 9 में से 2 गया, 7, 9, 9, अब देखी, यह देखेंगे, तो यह exactly 5 डिजट है, 1, 2, 3, 4, 5, तो हमें greatest 5 डिजट नमबर ही निकालना था, that means, यही greatest 5 डिजट नमबर है, जो की इस नमबर से, या इन किसी भी नमबर से आप डिवाइड करेंगे, तो exactly divisible हो जाएगा answer,